Good evening friends, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ जितनी सिंपल रेमेडी शेयर कर रही हूँ उतनी ही इफ़ेक्टिव है। आपको bleech facial सब भूल जाओगे, पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, skin बिल्कुल चमक उठेगी, उसके साथ बिल्कुल टाइट भी होगी। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कैसे बनाएंगे। सबसे पहले लेंगे एक बाउल और उसमें डालेंगे honey. honey शहद, जिसमें नेचुरल ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती है। ये न ही सिर्फ skin को ब्राइट करती है बल्कि skin को टाइट करती है, skin को मॉइस्चर देती है, नमी देती है। ठीक है, एक चम्मच लेंगे हम यहाँ पर शहद का। आप सब चीज़ें अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको हाथों पर, पैरों पर, चेहरे पर, जहाँ पर भी लगाना हो। अगर आपकी skin बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव है तो चेहरे पर लगाने से पहले एक पैच टेस्ट कर लें। ठीक है, तो मैंने क्या किया, एक चम्मच honey लेके साइड में रखी है। अब पहले आपको लेना है एक छोटा मीडियम साइज़ का potato. Potato में भी जैसे honey में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती है, ऐसे ही potato में भी ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती है। नेचुरल ब्लीच का काम करता है potato. Skin के दाग धब्बे हो, चाहे आपकी आंखों के आसपास डार्क सर्कल्स हो, कालापन हो, पिगमेंटेशन हो, potato कम अमेजिंग वर्क करता है उस पर। और ये हर एक के किचन में आसानी से मिल जाता है। इसका हम जूस निकालेंगे। यहाँ पर हम आगे का प्रोसेस शुरू करें उससे पहले मैं आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके bell button ज़रूर प्रेस करें, तो जो भी वीडियो डालूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। ठीक है, अब जो मैंने potato का जूस लगभग एक चम्मच निकाला था, एक से डेढ़ चम्मच, वो मैंने honey में मिक्स कर दिया है। अब जो ये ऊपर potato का जो बाकी का बच गया है, वेस्टेज जो जाएगा, इसे भी हम यूज़ करेंगे। ठीक है, पहले आपको क्या करना है, जो आपने आलू का जूस और honey ली थी उसमें डालना है एक चम्मच भर के lemon juice. Lemon juice जिसमें कि भरपूर मात्रा में सिट्रिक एसिड होता है, vitamin c से भरपूर होता है। ये भी नेचुरल ब्लीचिंग का काम करता है। हमारे skin के ऊपर जो भी मैल, डर्ट, गंदगी होती है उसे निकाल कर बिल्कुल बाहर फेंकता है। उसके साथ साथ इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ भी होती है। ठीक है, इन तीनों को चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। अब आपको क्या करना है, इसे रखना है साइड में। और पहले जो ये आलू का जो ऊपर का बच गया था, इसे आप अच्छी तरह से एक माइल्ड स्क्रब कर लें। आप अपने चेहरे पर लगा रहे हैं, हाथों पर लगा रहे हैं, ये एक माइल्ड स्क्रब का काम करेगा। अगर skin आपकी बहुत ही ज़्यादा ड्राई है तो आप इसमें थोड़ा सा कच्चा दूध भी ऐड कर सकते हैं। ठीक है, पर मैंने इसमें ऐड नहीं किया है। इस तरह से आप इसे लगभग पाँच मिनट तक मसाज करें। इससे ही आपको फ़र्क पहली बार में ही दिखेगा अगर इस तरह आप सिर्फ आलू भी लगाते हैं तो। ठीक है, अब उसके बाद आपको स्किन को वॉश नहीं करना है। अब जो ये हमने बना बचा के बना के रखा था, ये एक नेचुरल ब्लीच है। आप क्या करेंगे, इसे अच्छी तरह से लगाकर लगभग 10 मिनट तक आपको छोड़ देना है। ठीक है, चाहे तो कॉटन की मदद से लगाएं इसे, हल्के हाथों से बिल्कुल कॉटन की या हेल्प से आंखों के नीचे जो कालापन है, जो पफी आइस है, वो भी ख़त्म हो जाएगा, वहाँ पर भी लगा सकते हैं। यहाँ तक कि ये डार्क सर्कल्स को भी हटाने में हेल्प करेगा। अब क्या करेंगे, लगभग सात आठ से दस मिनट के बाद जो हमारा lemon का छिलका रह गया था उससे आप हो सके तो दो से तीन मिनट इस तरह से रगड़ें हल्के हल्के हाथों से। ठीक है, हाथों पर हाथों के जो नकल्स होते हैं वो अक्सर काले हो जाते हैं बहुत लोगों के, यहाँ पर के आप इसे अपने अंडर आर्म्स पे भी कर सकते हैं, या फिर नेक अगर बहुत ही ज़्यादा ब्लैक हो गया है उस पर करें वीक में दो से तीन बार। और प्लीज़ मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें। वीक में अगर तीन बार यूज़ करते हैं तो एक वीक में आपको कितना फ़र्क पड़ा प्लीज़ ज़रूर बताएं। Thanks for watching.